Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं shipping corporation of india के बारे में। हमारे एक मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है इसके एनालिसिस के लिए। अगर आपको भी ऐसे किसी स्टॉक पर एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम शिपिंग कॉर्पोरेशन को देखते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी सजेस्ट किया था आ, करीब मई के आसपास, 16-17 मई के आसपास आप देखोगे, 15-16 मई के आसपास, तो यहाँ पर मैंने आपको वीडियो बनाकर दिया था। जो टारगेट एक्सप्लेन किए थे वो टारगेट यहाँ पर कंप्लीट किए, फिर सेलिंग आया, एक न्यूज़ बेस्ड सेलिंग था यहाँ पर, देन मार्केट रिकवर किया। जो यहाँ पर मैंने आपको रेंज लगाकर दिखाया था ब्रेकआउट का, वही अब अभी एज अ सपोर्ट यूज़ हो रहा है। और अगर हम करंट लेवल पर सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करना चाहें तो एक बहुत अच्छा सपोर्ट यहाँ पर बना हुआ है। रेजिस्टेंस की अगर हम बात करते हैं तो वो लेवल यहाँ पर है, ठीक है। तो ये जो दो लेवल है ये बहुत पास में है और इन्हीं लेवल पर सपोर्ट रेजिस्टेंस अभी के लिए भी हमें देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप देखोगे यहाँ पर सपोर्ट लिया, बाउंस किया, ब्रेकडाउन किया, अभी फिर से सपोर्ट लेकर अपने रेजिस्टेंस के आसपास घूम रहा है। अगर यहाँ से ब्रेकआउट करके निकलता है तो बाइंग साइड के लिए मोमेंटम दे सकता है। तो उन्होंने सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए कहा है। तो अगर आप सिंपली यहाँ पर देखोगे ये इसका एक अच्छा सपोर्ट है, ये इसका ब्रेकआउट लेवल था, ठीक है। तो ये जो करंट लेवल है ना, जहाँ पर मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है, इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस बहुत पाँच पाँच दस परसेंट पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर हम नॉर्मल लेवल्स की बात करें, ये मेजर लेवल्स नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आपको प्राइस एक्शन देखने के लिए मिल सकता है, होल्ड देखने के लिए मिलेगा, लेकिन कोई बहुत खास रिवर्सल नहीं मिलेगा, ठीक है। रिवर्सल आपको कहाँ से इंपॉर्टेंट मिलेगा, वो है ये वाला लेवल। अगर स्टॉक 200 के लेवल पर आता है तो यहाँ से आपको एक अच्छा खासा करेक्शन, मतलब एक अच्छा खासा करेक्शन या एक अच्छा खासा रिवर्सल देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। तो ये इसके इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स होने वाले हैं, मैंने मार्क कर दिए हैं, ठीक है, आप लगा सकते हो। Two seventy five, two seventy seven के बाद डायरेक्टली आपको दिखता है वो है थ्री ट्वेंटी, थ्री थर्टी का लेवल, ठीक है। तो आप इसको थ्री थर्टी मार्क करो या थ्री ट्वेंटी मार्क करो, दोनों सही रहेगा। मेरे अकॉर्डिंग है थ्री ट्वेंटी फाइव से थ्री थर्टी का एक रेंज मार्क करना चाहिए, तो वो ज़्यादा सही है। तो ये इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स होने वाले हैं। अगर हम सिंपली एनालिसिस के अकॉर्डिंग समझ लें क्या कर सकते हैं, क्या करना चाहिए, तो अभी देखिए आप यहाँ से एक रिजेक्शन आया था, ठीक है, अभी उसके बाद रिकवरी करके ट्राई कर रहा है। तो जैसे इसको क्रॉस करना स्टार्ट करता है इस लेवल को, यहाँ से एक अच्छा बाइंग मोमेंटम बन सकता है। कितना टारगेट प्लान कर सकते हैं, तो सेम इस हाई तक हम जा सकते हैं, इसके ऊपर नहीं जाना चाहिए, इतना हम टारगेट प्लान कर सकते हैं। सेकंड पोजीशन क्या हो सकता है कि यहाँ तक स्टॉक जाए ये, और फिर यहाँ से एक आपको ब्रेकडाउन देखने के लिए मिले। तो अगर यहाँ से एक ब्रेकडाउन मिलता है तो फिर सेलिंग थोड़ा सा क्विक हो सकता है, लेकिन यहाँ से अगर ब्रेकडाउन आएगा तो मुझे नहीं लगता कि ये लो ब्रेक होने वाला है। उसके बाद डायरेक्टली यहाँ पर आकर मार्केट पॉज करेगा, या तो रिवर्सल देगा या फिर ब्रेकडाउन देगा, तो काफ़ी टाइम वेट करेगा, देन ब्रेकडाउन आपको देगा। डायरेक्टली ब्रेकडाउन के चांसेस नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पर जब जाएगा ना तो वहाँ से एक सेलिंग आने का चांसेस हमेशा रहता है। तो एक सेलिंग आ सकता है और करीब करीब आपको पाँच सात परसेंट का मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है सेलिंग साइड पर। तो यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगा इस हाई के ऊपर, आप मार्क करके रख सकते हो। ये वाला जो हाई है यहाँ से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा, इसके ऊपर अगर निकलता है देन आप बाइंग के लिए प्लान कर सकते हो। शॉर्ट टर्म में आपका पाँच परसेंट समथिंग स्टॉप लॉस होगा अगर हम पोजीशन लगा कर देखें यहाँ पर।
ये, ठीक है, पाँच परसेंट समथिंग आपका स्टॉप लॉस होगा और वन इस टू टू से ज़्यादा का आपका टारगेट होने वाला है। तो इसके अकॉर्डिंग हम इस पोजीशन को फॉलो कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए। मिड टर्म के लिए डेफिनेटली आप अवॉइड करके चल सकते हो और लॉन्ग टर्म के लिए आप फंडामेंटल देख सकते हैं पहले, देन बाद में आप प्लान कर सकते हो। इसका ओवरऑल चार्ट बना हुआ है जो मैंने आपको लास्ट टाइम शेयर किया था। एक ब्रेकआउट यहाँ पर आया था तब आपको शेयर किया था, और एक जैसे मैंने आपको कहा कि यहाँ कहीं पर मैंने आपको पोजीशन बनाकर दिया था तो उसका भी एक अच्छा ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर टेस्ट किया, देन रीटेस्ट करने के बाद अगर आप देखोगे फिर ब्रेक ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट के बाद इमीडिएटली अगर आप देखो हंड्रेड परसेंट का करेक्शन हो चुका है। आने वाले टाइम में फिर से ट्राई कर सकता है थ्री फिफ्टी तक के लेवल्स पर जाने के लिए, अगर हम वीकली चार्ट के अकॉर्डिंग देखते हैं। तो इसको आप यहाँ पर डेली चार्ट के अकॉर्डिंग इन सपोर्ट रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग फॉलो कर सकते हो। अगर आपको स्टॉप लॉस देखना है तो आई थिंक ये वाला लो बहुत अच्छा स्टॉप लॉस है, इसके नीचे नहीं जाना चाहिए क्योंकि इसके बाद थोड़ा सा रेंज बड़ा हो जाएगा, डाउन साइड पर पंद्रह पॉइंट का रेंज होगा वहां से, और देन उसके बाद आपको फिर वन वे सेलिंग देखने के लिए मिल सकता है। तो इतने करेक्शन के चांसेस नहीं है यहाँ पर, तो आप स्टॉप लॉस ईजिली यहाँ पर अपना फॉलो कर सकते हैं। ऐसे किसी भी स्टॉक पर अगर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हैं, या कोई भी बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है तो अगर आप कुछ भी रियल मनी के साथ अगर इन्वेस्टिंग बाइंग सेलिंग प्लान कर रहे हैं तो पहले आप अपनी एनालिसिस करें, उसके बाद ही कुछ भी प्लान करिए। किसी भी स्टॉक के सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वहां पर आपको डेली बहुत सारे लर्निंग अपडेट्स भी मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.